Hey everyone welcome back आज की वीडियो में हम रिसेंट डेवलपमेंट देखेंगे Velas के बारे में। Velas काफ़ी टाइम तक स्टेगनेंट रहा, उसके बाद टीम की रिस्ट्रक्चरिंग हुई और उसके एक से डेढ़ महीने बाद इसमें काफ़ी अच्छी तरीके से डेवलपमेंट शुरू हो गया और इसने अपने बॉटम से already six to seven X का मार्क हिट कर दिया है। सो बेसिकली कौन से कौन से डेवलपमेंट है, आगे कौन से इवेंट देखने लायक होंगे और अभी चल क्या रहा है, ये चीज़ हम डिटेल में कवर कर लेते हैं। वैसे मेरी ऑलरेडी इस पर काफ़ी टाइम से नज़र है, इवन मेरा इन्वेस्टमेंट भी है, लेकिन इसके बारे में ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर रहे थे because uh, काफ़ी ज़्यादा स्टेगनेंट था, फिर काफ़ी पहले प्रॉब्लम्स भी हुई थी, लेकिन अभी काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं इसको अगेन रिव्यू करने के लिए। सो हम just letting you know कभी चल क्या रहा है। अभी करंट में point zero three two nine six dollar पर ट्रेड कर रहा है और अभी अगर हाल फिलहाल में देखोगे एक वीक में इसने काफ़ी अच्छा रिकवरी ऑलरेडी की है। सो, सबसे पहला जो इसमें चेंज आया, यानी काफ़ी टाइम के बाद इन्होंने एक्युमुलेटेड फाइनेंस के थ्रू इसमें लिक्विड स्टेकिंग को लाइव कर दिया। लिक्विड स्टेकिंग बहुत आजकल हाइप में रह है ऑलरेडी और पहले भी थी, ऐसा नहीं है। लिक्विड स्टेकिंग का एक पर्टिकुलर एडवांटेज होता है, जो लोग स्टेक करना चाहते हैं उसको उनको डबल एडवांटेज मिल जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप स्टेक करते हो किसी टोकन को किसी भी इकोसिस्टम में, तो आप उसको जब स्टेक कर दोगे तो आपका वो फंड है वहाँ पे लॉक हो जाएगा। इवन अगर आप फ्लेक्सिबल वाले में करोगे तो जब तक आप स्टेक रखते हो उसको तब तक आप उसको यूटिलाइज नहीं कर सकते। अगर आप फिक्स वाले में रखते हो, यानी आप एक सर्टेन टाइम के लिए लॉक कर देते हो, तो आप बिल्कुल भी उस असेट को उतने टाइम तक तो लॉक नहीं कर पाओ। Even if you want to unstake it, there will be certain kind of penalty for that. Liquid staking में एक बहुत अच्छा एडवांटेज रहता है, आपने अगर कोई असेट लिक्विड स्टेकिंग में लॉक कर दिया तो आपका उसका एक स्टेक वर्जन मिल जाएगा, उसको आप उसके इकोसिस्टम में यूटिलाइज कर सकते हो। सिर्फ Velas के केस में नहीं, बाकी जितने भी इकोसिस्टम है उन सब में आपको लिक्विड लिक्विड स्टेकिंग वाला जो फीचर है किसी न किसी प्रोजेक्ट में, आ, किसी न किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में उस इकोसिस्टम के पार्ट के तौर पे मिल जाएगा। चाहे आप सोलाना के इकोसिस्टम देखो उसमें भी आपको मिल जाएगा। इवन आप बिटकॉइन के इकोसिस्टम का, यानी जो B R C twenty whole ordinal का इकोसिस्टम बना है, उसमें बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट है जो लिक्विड स्टेकिंग डेरिवेटिव पर वर्क कर रहे हैं और इवन बहुत अच्छी उनकी टीवीएल भी है। टीवीएल अच्छी होने से मैं बता रहा हूँ, जहाँ पे मार्केट कैप उन प्रोजेक्ट्स की near to fifty sixty million dollar है, even and at that particular time उनकी eighty to ninety million dollar की टीवीएल है। ऐसे प्रोजेक्ट भी आपको देखने को मिल जाएंगे, स्पेशली अभी जो नैरेटिव चल रहा है बी आर सी ट्वेंटी का उसमें। तो एक्युमुलेटेड फाइनेंस के लाइव होने के बाद काफ़ी ज़्यादा एकदम से डिमांड डेवलप हुई Velas की और उसके बाद काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में आप ऑलरेडी स्टेक हो चुके हैं। सेवन मिलियन अभी तक मार्क क्रॉस कर चुके हैं, सेवन मिलियन Velas अभी एक्युमुलेटेड फाइनेंस पे लॉक्ड है। अगर आप इसकी करंट में टीवीएल देखोगे कलेक्टिवली चार लाख बारह हज़ार डॉलर की बन रही है, तो बेसिकली इसमें सिर्फ Velas ही स्टेक हो रहे हैं, उसकी वजह से इसकी जो टीवीएल है वो बन रही है। एक्युमुलेटेड फाइनेंस का भी कोई टोकन नहीं है, लेकिन जल्दी ही लाइव करने वाले हैं। सो आपको इसके ट्विटर हैंडल पे भी आपको इस पर नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि अगर इसका टोकन आता है तो वो भी अच्छा परफॉर्म करेगा। और ए सी फाइव करके जो इन्होंने टोकन का नाम दिया है वो बेसिकली इनका ही टोकन है, जल्दी ही आने वाला है।
एक अगर आप इसकी वेबसाइट ओपन करके देखो, एक चीज़ नोटिस करोगे, यहाँ पे जो एपीआर है वो वेरी कर रहा है 12.6 टू 12.65 परसेंट। हालाँकि ये टाइमली चेंज होता रहता है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे 7.32 मिलियन सप्लाई पहुँच चुकी है S T V L X minted. इसका मतलब इतने अभी स्टेक्ड हैं जिसकी वजह से इसके स्टेक्ड वर्जन यहाँ पे मिंट हुए। So this detail you can check out over here. Next एक प्रोजेक्ट है वॉरलैंड, ये रिसेंटली लाइव हुआ और अभी इसकी वेबसाइट की रिस्ट्रक्चरिंग चली, जिन्होंने अपने मतलब इन्होंने अपनी वेबसाइट का प्रीव्यू भी डाल दिया है कि जहाँ पे आप प्रीव्यू देख सकते हो नई वेबसाइट का। So basically play to earn game है और जहाँ पे ऐसा होता है कि आप कपल ऑफ प्लेयर्स होंगे, उसके बाद कोई लास्ट सर्वाइविंग पर्सन ही विनर होगा। इसी कंसेप्ट पे बना हुआ है और ये भी अभी इसे रिसेंटली इसने ज्वाइन किया है Velas के इकोसिस्टम को। सो फर्दर हाइप इससे भी क्रिएट हुई, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं, but still people are create people are trying it and जल्दी इसकी भी प्रीसेल होने वाली है और ये भी लाइव होने वाला है। सो दो प्रोजेक्ट ऑलरेडी ये लाइव हो चुके हैं। अगर रिसेंट ट्वीट देखोगे इसके, जो ओल्ड सीईओ का जो अभी करंट में है और uh, इस पर वर्क कर रहा है, सो उसने कुछ uh, जो एड्रेस मतलब जो डेवलपमेंट है उनको एड्रेस किया है। For example R R P C का इंटीग्रेशन का माइग्रेशन किया है इन्होंने। एंड नोटेबल अगर आप देखो पहले इनके जो यूज़र इंटरफेस है उसमें कुछ चेंजेस करने थे, उन्होंने वो भी काफ़ी इंटरेक्टिव बनाया है। प्लस कुछ माइनर बग्स थे उनको रिमूव किया है एंड एंड सो ऑन। अभी ऐसा नहीं कि इतना ही सिर्फ डेवलपमेंट है, आगे भी फर्दर इस पर वर्क करने वाले हैं। तो कौन से कौन से मेजर आगे डेवलपमेंट रहेंगे, Velas का जो वॉलेट है वो अपग्रेड होने वाला है। हालाँकि एक एक मेजर अपग्रेड होकर ऑलरेडी आ गया है। अगर आप Velas का वेब वर्जन देखोगे तो उसमें कई सारे जो कैटेगरी जो वो मतलब ऐड कर दी इन्होंने। फॉर एग्जांपल अगर आपको स्टेक अलग से देखना है, टोटल असेट कितना है, वो मतलब कई हेडर्स उन्होंने ऐड किए हैं that I have already noticed. Most important जो हाइप क्रिएट हो रही है और आगे फर्दर हाइप कंटिन्यू हो सकती है वो होगी इसकी वजह से। इन्होंने काम ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है। Work has begun to bridge Solana to Velas in order to enable better cross chain tools. So basically Solana को ब्रिज कर रहे हैं Velas में। अब ये किस तरीके से क्रॉस चेन इंटरेक्शन इसको करेंगे ये इसके बारे में फर्दर डिटेल अवेलेबल करा देंगे, लेकिन नोटेबली ये क्या टारगेट कर रहा है सोलाना के इकोसिस्टम को। उसको टारगेट करने का रीजन क्या है, because somehow अगर आप देखोगे in term of TPS, in term of scalability, so Velas को ऑलरेडी Velas एक्चुअली में एक फॉर्क वर्जन है उसका ऑलरेडी है सोलाना का, और ये उसी को टारगेट कर रहा है क्योंकि सोलाना ने बहुत अच्छी ग्रोथ दिखाई है पास्ट थ्री मंथ्स में। अगर आप देखोगे तो बहुत अच्छी in term of price also, in term of hype also, in term of TVL, in term of user engagement, आप देखोगे बहुत ज़्यादा लेवल पे एकदम सोलाना एकदम आउटबर्स्ट क्रिएट हो गया सोलाना में। So they are targeting the Solana again and Solana के मतलब इकोसिस्टम में अगर ये uh, इस तरह के क्वेश्चन इंटरेक्शन बढ़ाएँगे तो डेफिनेटली इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हालाँकि इसकी डिटेल क्या होगी, किस तरह से uh, ये क्रॉस चेन ब्रिजिंग या फिर सोलाना को किस तरीके से ब्रिज करने वाले Velas के इकोसिस्टम में, इस प्रोसेस पे डिटेल अभी आना बाकी है, जब फर्दर डिटेल आ जाएगी it will be much more clear. But हाल फिलहाल में काफ़ी ज़्यादा इसकी वजह से ही ऑप्टिमिज्म क्रिएट हो रहा है and you can see the price, it is going well. अभी अगर करंट में देखोगे तो 84 मिलियन डॉलर के मार्केट कैप में आ चुका है, जबकि बहुत ज़्यादा करेक्ट करके बहुत लो मार्केट कैप में चला गया था। You have already seen that phase, but now it is doing well. Now the question comes, buy करना चाहिए नहीं करना चाहिए, that is up to you, you can decide on your own. काफ़ी टाइम तक स्टेगनेंट रहने के बाद अब इसमें डेवलपमेंट शुरू हो गया है। बाकी कैसे वक्त मतलब आगे जाएगा, कितना जा सकता है, वो बात मतलब डेवलपमेंट पे ही डिपेंड करेगा। So if you want to invest, invest at your own risk, मतलब आप अपने खुद की रिसर्च करके ही करना। I am not going to suggest again, क्योंकि uh, कोई भी ऐसा नहीं है जो आपके पोर्टफोलियो की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा। आपको अगर अच्छा लगता है तो कर सकते हो, हालांकि इसमें जस्ट अनबाइस्ड तरीके से बोलो तो अच्छी खासी ग्रोथ अभी एक्सपेक्टेड है। Let's see what will happen. Thanks for watching the video.